तो हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि हमारे बैंक अकाउंट की NPCI से मैपिंग हो रखी है या नहीं। NPCI बोलें या फिर DBT या फिर आधार सीडेड बेस्ड अकाउंट बोलें तो ये सारे ही टर्म्स जो हैं एक ही हैं, इनका मतलब एक ही होता है। तो अब जानते हैं हमारे जो है अकाउंट का DBT या फिर NPCI mapping या आधार सीडेड अकाउंट होना ज़रूरी क्यों है। तो जैसा कि इस समय जो है scholarship के फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो आपको पता है गवर्नमेंट स्कीम से related कोई भी फंड हो वो हमेशा ही जो है आपके DBT अकाउंट में आएगा, यानी कि उसी बैंक अकाउंट में आया आएगा जो आपका बैंक अकाउंट आपके आधार कार्ड से लिंक होगा। मतलब जो भी बैंक अकाउंट है वो आधार सीडेड होना चाहिए या फिर उसकी DBT या NPCI mapping होनी चाहिए। तो इस समय scholarship के फॉर्म में मेजर जो है प्रॉब्लम यही आ रही है कि लोगों की NPCI वाली प्रॉब्लम। तो आज हम इस वीडियो में यही समझेंगे कि हम कैसे चेक करें कि हमारा जो अकाउंट है वो आधार सीडेड है या नहीं है, मतलब उसकी जो है NPCI mapping हुई है या फिर नहीं हुई है। तो इसके लिए गाइस आपको जो है सबसे पहले आ जाना है अपने गूगल पर और वहाँ पर NPCI mapping आपको टाइप कर देना है। इसके बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके जो फर्स्ट नंबर वाली ऑफिशियल वेबसाइट है NPCI वाली, उस पर आपको जो है क्लिक कर देना है। बाद कुछ इस तरह से वेबसाइट का होम पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर होम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप होम वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ और ऑप्शंस खुलकर आ जाएंगे, जैसे प्रोडक्ट, कंज्यूमर, मीडिया। अब यहाँ पर आपको कंज्यूमर वाले ऑप्शन पर फिर से क्लिक करना है। आपके सामने जो है कुछ और ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे। इसके बाद अब आपको यहाँ पर भारत आधार सीडेड इनेबलर ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप ओपन करेंगे यहाँ से दूसरी विंडो ओपन होके आ जाएगी। अब आपको यहाँ पर सिंपल सा अपना आधार नंबर एंटर करना है आधार नंबर वाले ऑप्शन पर। तो जैसे ही आप अपना जो है यहाँ पर आधार नंबर एंटर कर लेंगे, उसके बाद आप यहाँ पर नीचे दिया गया कैप्चा कोड डालेंगे और इस कैप्चा कोड को डालकर आप यहाँ पर जो है चेक status वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पर जो है ओटीपी जाएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पर डालकर जो है सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने जो है आपके अकाउंट की पूरी डिटेल आ जाएगी कि उस अकाउंट पर जो है NPCI एक्टिव है या नहीं है। तो जैसे कि मेरे सामने इस अकाउंट की डिटेल खुल चुकी है, तो यहाँ पर देखिए ये अकाउंट जो है एक्टिव है और यहाँ पर जो ये NPCI mapping है वो बैंक ऑफ बड़ौदा के अकाउंट से है। तो इस तरह से आप भी जो है अपनी मैपिंग चेक कर सकते हैं। इसी तरह की इम्पोर्टेंट जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।